तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग सीरीज का दूसरा है। आज हम लोग बात करेंगे कि किस प्रकार से हिस्ट्री का जो बिहार मॉडल पेपर है उसका सॉल्यूशन किस प्रकार से है। तो आप सभी को एक एक करके क्वेश्चन का सॉल्यूशन मिलेगा। तो अगर आप इंटरमीडिएट का छात्र हैं और इस बार 2023 में आपको एग्जाम का प्रिपरेशन के लिए आपको टेंशन, तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरी नहीं है। आपको लेकर आ गया है इंग्लिश नेट क्लासेज और learnwithyouth आपके लिए सबसे बेहतर और सबसे खास प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आपको हर एक मॉडल पेपर का सोल्यूशन आसानी तरीके से मिल जाएगा। अगर इससे पहले आप हमारा इंग्लिश का नहीं देखे हैं model paper solution intermediate of science का, I S C और I com का, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप जाकर सिंपली आसानी से देख सकते हैं और उनका तैयारी कर सकते हैं, प्रिपरेशन कर सकते हैं, ताकि आपको बेटर से बेटर और अच्छा से अच्छा मार्क्स प्राप्त हो सके। तो चलिए आज हम लोग इसमें इस वीडियो में कवर करेंगे किस प्रकार से क्वेश्चन है हिस्ट्री का। तो हिस्ट्री को हम लोग आज इस वीडियो में कवर करेंगे। हमारे वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारा हर एक नोटिफिकेशन आपको एग्जाम से पहले जाए। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को।
तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो सिंधु घाटी के निवासियों को लोहा का ज्ञान नहीं था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। दूसरा क्या, हड़प्पा सभ्यता के विशाल विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए? हड़प्पा सभ्यता के विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए? ऑप्शन नंबर बी मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए थे। चलिए तीसरा क्वेश्चन क्या है, लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? लोथल किस नदी के किनारे स्थित? तो लोथल भोगवा नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हड़प्पा सभ्यता किस युग के सभ्यता है? हड़प्पा सभ्यता किस युग के सभ्यता है? तो हड़प्पा सभ्यता कहाँ युग के सभ्यता है? क्वेश्चन नंबर फाइव, मोहनजोदड़ो किस भाषा के शब्द है? मोहनजोदड़ो, मोहनजोदारो सॉरी मोहनजोदारो किस भाषा के शब्द है? तो सिंधी भाषा के शब्द है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर मूव करेंगे। लोथल रा, किस राज्य में स्थित है? तो लोथल, क्वेश्चन नंबर छः है, लोथल किस राज्य में स्थित है? तो कोथल, लोथल सॉरी गुजरात में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सात क्या है, इंडिका के लेखक कौन है? इंडिका के लेखक कौन है, यानी कि who is the author of Indica. Question number सात इसका राइट होगा मेगास्थनीज। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। धम्म की शुरुआत किसने की थी? क्वेश्चन नंबर आठ, धम्म की शुरुआत अशोक ने की थी। राइट आंसर ए हो जाएगा। मौर्य वंश के प्रथम शासक कौन था? मौर्य वंश का प्रथम शासक कौन था? मौर्य वंश का, क्वेश्चन नंबर नौ, मौर्य वंश का प्रथम शासक Chandragupta Maurya. Option number C इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस की लोग हम करेंगे, गुप्त काल में कौन चीनी यात्री भारत आया था? गुप्त काल में कौन चीनी भारी चीनी यात्री भारत आया था? तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या, पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी? जो आज हम पटना के नाम से जानते हैं बिहार में, तो उसको पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी? क्वेश्चन नंबर ग्यारह इसका उदयन ने की थी। डी आंसर हो जाएगा। महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला? महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला? ये अठारह दिनों तक चला है। महाभारत की रचना किसने की थी? तो महाभारत की रचना वेद व्यास जी ने की थी। ऋग्वैदिक कालीन, क्वेश्चन नंबर चौदह, ऋग्वैदिक कालीन लोग किसकी पूजा करते थे? तो ऋग्वैदिक कालीन लोग प्रकृति की पूजा करते थे। सांची किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या है? सांची किस राज्य में स्थित है? भोपाल में स्थित है, जो एमपी में अवस्थित है, यानी मध्य प्रदेश में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? प्रश्न संख्या सोलह है, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। पुराणों की संख्या कितनी है? क्वेश्चन नंबर सत्रह में पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या अठारह है। महाभारत भी अठारह दिनों तक चला था। हियान और महायान का संबंध किस धर्म से है? हियान और महायान का संबंध बौद्ध धर्म से है। राइट आंसर ये हो जाएगा। उन्नीस क्या है? प्रथम बौद्ध संगीति किस शासक के काल में हुआ था? प्रथम बौद्ध संगीति, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, प्रथम बौद्ध संगीति किस शासक के काल में हुआ था? उन्नीस का क्या? राजगृह के काल में, अजातशत्रु रा, राजगृह। क्वेश्चन नंबर बीस क्या है? नाथ नाथ मुनि का संबंध किससे है? नाथ मुनि का संबंध किससे है? वैष्णव से है। क्वेश्चन नंबर बीस का है वैष्णव से। तंबाकू का सेवन प्रथम किस मुगल सम्राट ने किया था? अकबर ने किया था। चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस, आइन ए अकबरी कितने भागों में विभक्त है? क्वेश्चन नंबर बाईस है, आइन ए अकबरी कितने भागों में विभक्त है? तो इस पांच भागों में ही विभक्त है। क्वेश्चन ऑप्शन नंबर डी। अकबरनामा के अनुवादक कौन थे? तेईस में अकबरनामा के अनुवादक बेवरिज थे। फतेहपुर सीकरी को किसने राजधानी बनाया था? यानी कि फतेहपुर सीकरी को किसने राजधानी बनाया था? क्वेश्चन नंबर चौबीस का अकबर ने फतेहपुर सीकरी को अपना राजधानी बनाया था। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, अकबर ने दीन ए इलाही कब शुरू किया था? यानी कि अकबर ने व्हेन अकबर इंट्रोड्यूस्ड दीन ए इलाही कब शुरू किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह सौ बासठ में, पंद्रह सौ बासठ ए।
क्वेश्चन नंबर छब्बीस क्या है? अकबर के संरक्षक कौन था? अकबर के संरक्षक बैराम खां था। भारत में मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? भारत में मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बाबर ने। ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? ताजमहल यमुना नदी के किनारे स्थित है। Option number B right answer हो जाएगा। गोपुरम का संबंध किससे है? क्वेश्चन नंबर उनतीस है कि गोपुरम का संबंध किससे है? क्वेश्चन नंबर उनतीस, गोपुरम का संबंध मंदिरों से है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। रूस में भारत विद्या के जनक किसे कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर तीस, रूस में भारत विद्या का जनक किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, जी एस लिविदेव को। इकतीस क्वेश्चन क्या है? निम्न में से महिला संत कौन थी? मीरा, अंडाल, कायराल, इनमें से सभी। इकतीस का क्या आंसर है? इकतीस का आंसर हो जाएगा डी, इनमें से सभी। महाराष्ट्र के संत कौन नहीं थे? तो महाराष्ट्र के संत चैतन्य नहीं थे। ऑप्शन आंसर डी इसका आंसर होगा। तैतीस क्या है? तलवंडी किसका जन्म स्थान है? क्वेश्चन नंबर तैतीस में है कि तलवंडी किसका जन्म स्थान है? तो तलवंडी गुरु नानक जी का जन्म स्थान है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन विष्णु को अपना पति मानती थे? निम्नलिखित में से कौन अपना विष्णु को अपना पति मानती थी? क्वेश्चन नंबर चौंतीस का इसका राइट आंसर हो जाएगा अंडाल बी। विलियम हॉकिंस किस शासक के, के काल में भारत आया था? William Hawkins, William Hawkins came to India during the reign of which ruler, यानी कि किस शासक के काल में विलियम हॉकिंस ने भारत में आया हुआ था? क्वेश्चन नंबर पैंतीस, जहांगीर के शासक में ही आया हुआ था। क्वेश्चन नंबर छत्तीस क्या है? इब्न बतूता ने, इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण किस भाषा में लिखा था? तब अरबी भाषा में लिखा था। क्वेश्चन नंबर सैंतीस क्या है? कार्नवालिस कोड बना, कब बना? सैंतीस, उन्नीस सौ तिहत्तर में। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। महालवाड़ी बंदोबस्त किसके द्वारा लागू किया गया था? महालवाड़ी बंदोबस्त किसके द्वारा लागू किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा Munro, option number C. Agra में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? कुंवर सिंह ने किया था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। चलेंगे चालीस की ओर। स्थल संथाल विद्रोह के नेता कौन थे? संथाल विद्रोह के नेता कौन थे? Sidhu Kanhu, right answer A हो जाएगा। इकतालीस की ओर मूव करेंगे। ढक्कन दंगा आयोग कब गठित हुआ? इकतालीस की ओर मूव करेंगे कि ढक्कन दंगा आयोग कब गठित हुआ था? इसका हो जाएगा अठारह सौ पचहत्तर में गठित किया गया था। बयालीस नंबर क्वेश्चन क्या है? अठारह सौ सत्तावन द ग्रेट रिवेलिजन नामक पुस्तक किसने लिखा था? तो अशोक मेहता जी ने लिखा था। बयालीस नंबर क्वेश्चन का हो जाएगा, अशोक मेहता जी ने उस बुक को लिखा था। अठ तैंतालीस में है, अवध में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेतृत्व किसने किया था? अवध में अठारह सौ सत्तावन, क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, वह अवध में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेतृत्व किसने किया था? बेग, बेगम हजरत महल ने किया था। चालीस नंबर क्वेश्चन को देखेंगे कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद कौन से क्रांतिकारी नेपाल भाग गए थे? यानी कि नेपाल चला गया था, तो नाना साहब ने नेपाल भाग गए थे। चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अपना अधिकार किया था? यानी कि पुर्तगाली, पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, पुर्तगाली ने पंद्रह सौ दस ईस्वी में गोवा पर अपना अधिकार किया था। भारत में आने वाला प्रथम पुर्तगाली कौन था? तो आपको मालूम होना चाहिए कि वास्को डी गामा थे प्रथम पुर्तगाली जो भारत आए हुए थे। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस क्या है, फर्स्ट विलियम भारत के किस शहर में स्थित है? Fort William, Fort William Bharat के किस शहर में स्थित है? सैंतालीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कलकत्ता में स्थित है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन क्या है, कलकत्ता के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किस अधिनियम के तहत हुई? अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है कि कलकत्ता के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किस अधिनियम के तहत हुई? इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा ही, यानी कि सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा ही कल सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। चौल इमारतें, क्वेश्चन नंबर उनचास है कि चौल इमारतें किस शहर की प्रमुख विशेषता है? चौल इमारतें, उनचास नंबर क्वेश्चन की चौल इमारतें बम्बई की। गांधी जी का जन्म, महात्मा गांधी जी का जन्म कब हुआ था? दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। खेड़ा सत्याग्रह का संबंध किस राज्य से है? खेड़ा सत्याग्रह का संबंध किस राज्य से है? इक्यावन का आंसर हो जाएगा गुजरात से, डी इसका आंसर होगा। असहयोग आंदोलन किस वर्ष से शुरू हुआ था? असहयोग आंदोलन आप जिन्हें पढ़ा है, जो आपको मालूम होना चाहिए कि असहयोग आंदोलन किस राज्य से स्थित है, यानी कि किस वर्ष में शुरू हुआ था। तो बावन का उन्नीस सौ बीस में असहयोग आंदोलन हुआ है। तो आपको एक एक करके पूरा क्वेश्चन को हम लोग टच करेंगे, एक एक क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। हमने तो आधा कर लिया है, तो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, लेकिन एक ही वीडियो में आपकी सारी जानकारी दे दिया जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर तिरपन की ओर मूव करेंगे कि बंगाल विभाजन की घोषणा किस वर्ष हुई थी? बंगाल विभाजन की घोषणा क्वेश्चन नंबर तिरपन में है कि किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में बंगाल विभाजन की घोषणा की गई थी। दांडी किस राज्य से, किस राज्य में स्थित है? दांडी क्वेश्चन नंबर चौवन, दांडी किस राज्य से में स्थित है? तो गुजरात में है। निम्नलिखित में से महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो इनका गुरु थे option number C Gopal Krishna Gokhale थे। मुस्लिम लीग द्वारा क्वेश्चन नंबर छप्पन, मुस्लिम लीग द्वारा सीधी कार्रवाई दिवस कब मनाया जाता है? मुस्लिम लीग द्वारा सीधी कार्रवाई दिवस कब मनाया जाता है? छप्पन का राइट आंसर हो जाएगा सी, 16 अगस्त 1946 को। पाकिस्तान शब्द किसने दिया? लियाकत, लियाकत अली जी ने दिया था। भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारत के संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? क्वेश्चन नंबर उनसठ, B R Ambedkar, Baba Saheb Bhimrao Ambedkar. Question number साठ क्या है? स्वतंत्र भारत के प्रथम कानून मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम कानून मंत्री बी आर अंबेडकर थे, यानी कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर। इकसठ नंबर क्वेश्चन क्या है? इकसठ नंबर क्वेश्चन है कि किस महिला संत का संबंध राजस्थान से है? तो अंडाल का संबंध ही क्वेश्चन नंबर इकसठ का, सॉरी मीरा का संबंध है राजस्थान से। क्वेश्चन नंबर बासठ की ओर मूव करेंगे। महाराष्ट्र के संत कौन थे? महाराष्ट्र के संत कौन थे? निम्नलिखित जो चार दिए गए हैं उनका महाराष्ट्र के कौन थे? तो सभी थे जो महाराष्ट्र के थे। अलबरूनी, अलबरूनी किसके साथ भारत आया? अलबरूनी गजनी के साथ भारत आया। क्वेश्चन नंबर तिरसठ का ए आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंसठ, भारत आने वाला प्रथम यूरोपियन कौन था? पुर्तगाली था। क्वेश्चन नंबर पैंसठ की ओर हम लोग मूव करेंगे। पैंसठ क्या है? अस्थाई बंदोबस्त, अस्थाई बंदोबस्त कि अस्थाई बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया? क्वेश्चन नंबर पैंसठ, बंगाल में। Where was the permanent settlement implemented? The history of Indian nation, the history of Indian National Congress नामक पुस्तक की रचना किसने किया, लिखा किसने था? इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, पटाभी सीतारामैया जी ने किया था। दक्षिण भारत में क्वेश्चन नंबर सड़सठ है कि दक्षिण भारत में किस राज, किस स्थान पर विद्रोह हुआ था? दक्षिण भारत में किस स्थान पर विद्रोह हुआ था? तो कोल्हापुर में विद्रोह हुआ था। उन्नीस सौ, सॉरी कि अड़सठ नंबर क्वेश्चन है कि पटना में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? अड़सठ नंबर क्वेश्चन है कि पटना में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? पी आर, पीर अली ने किया था। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, उनहत्तर क्या है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह आरंभ कब हुआ था? तो दस मई को आरंभ हुआ था। सत्तर नंबर क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल गवर्नर कौन था? Who was the governor general of the India at the time of revolt of अठारह सौ सत्तावन, एट्टी फिफ्टी सेवन? तो लॉर्ड कैनिंग थे उस समय अठारह सौ सत्तावन में। भारत की राजधानी, भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित कब हुई? यानी कि दिल्ली, अ, कलकत्ता से दिल्ली कब बनाया गया? तो अठारह, अ, उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में, इकहत्तर का हो जाएगा, उन-, उन्नीस सौ, सॉरी, उन्नीस सौ बारह ईस्वी में, ग्यारह ईस्वी में प्रस्ताव रखा गया था। तो चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बी। बहत्तर क्या है? अखिल भारतीय स्तर पर पहली जनगणना कब हुई? बहत्तर नंबर क्वेश्चन अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में पहली जनगणना हुई। इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ था? 1931 ईस्वी में इंडिया गेट का निर्माण संपन्न हुआ था। चंपारण सत्याग्रह का संबंध किस राज्य से है? तो बिहार से। बापूधाम रेलवे स्टेशन मोतिहारी से संबंध है चंपारण सत्याग्रह। दिल्ली चलो का नारा किसने लगाया था? दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस ने लगाया हुआ था। उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में कौन सा आंदोलन हुआ था? छिहत्तर नंबर क्वेश्चन का है, भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ बयालीस में हुआ था, इसी कारणवश आपको उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिला था। साबरमती किस राज्य में स्थित है? साबरमती सतहत्तर का गुजरात में। In which state is Sabarmati located? 78 यानी कि अठहत्तर number question, Simon commission Bharat कब आया था? साइमन कमीशन अठहत्तर नंबर क्वेश्चन उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में भारत आया था साइमन कमीशन। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? Who founded the Forward Bloc? Who founded उनासी नंबर क्वेश्चन का तो सुभाष चंद्र बोस जी ने की हुई थी। बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अस्सी नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान सभा के प्रथम, भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? अस्सी नंबर क्वेश्चन का बी होगा, राजेंद्र प्रसाद जी ने सभा के अध्यक्ष थे। स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के, स्वतंत्र भारत के इक्यासी नंबर क्वेश्चन है, पटेल ही थे जो गृह मंत्री थे। राइट आंसर ए हो जाएगा। बेरासी नंबर क्वेश्चन क्या है? बेरासी नंबर क्वेश्चन के स्वतंत्र भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तिरासी नंबर क्वेश्चन क्या है? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्षता, अध्यक्ष, अध्यक्षा कौन थी? तो इसका एनी बेसेंट हो राइट आंसर हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा। व्यप, व्यपगत के सिद्धांत का संबंध था, राइट आंसर हो जाएगा चौरासी का, चौरासी का राइट आंसर हो जाएगा बी, डलहौजी था। पचासी नंबर क्वेश्चन क्या है? पचासी नंबर क्वेश्चन है कि लखनऊ से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? बेगम, बेगम हजरत महल ने किया हुआ था। मेगास्थनीज कौन था? Who was Megasthenes? छियासी नंबर क्वेश्चन, तो मेगास्थनीज राजदूत था, एम्बेसडर था। कलकत्ता के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुआ था? When Supreme Court, when was Supreme Court established in Kolkata? इसका सतासी का राइट आंसर हो जाएगा सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुआ था। दामिन ई कोह क्या है? तो ये भूभाग है। नवासी नंबर क्वेश्चन का बीजक में किसके उपदेश संग्रहित है? बीजक में नवासी नंबर क्वेश्चन है कि बीजक में कबीर के उपदेश संग्रहित है। निजामुद्दीन औलिया, नब्बे नंबर क्वेश्चन है कि निजामुद्दीन औलिया किस सूफी सिलसिले से संबंधित है?
अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल को प्रेस कर दीजिए और आप भी अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिएगा। और एक बार क्वेश्चन को पूरा को बारीकी तरीके से देख ले और कॉपी कलम नोट इसको करते जाइए, ताकि आपको बताते चले कि एग्ज़ाम टाइम में आपको इतना टाइम नहीं बच पाएगा कि आप वीडियो को फिर से प्ले कर पाएँ। तो चलिए नब्बे नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा निजामुद्दीन औलिया किस सूफी सिलसिले से संबंधित है? नब्बे नंबर क्वेश्चन का क्या राइट आंसर हो जाएगा? ए, चिश्ती से संबंधित है। तंबाकू का सेवन किस मुगल सम्रा-, सम्राट ने प्रतिबंधित किया था? इक्यानवे नंबर क्वेश्चन है, जहांगीर ने बंद करवाया था। प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? हम्पी में। Right answer A. Gateway of India, तिरानवे नंबर क्वेश्चन क्या है? गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ था? उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। गेटवे ऑफ इंडिया का राइट आंसर बी हो जाएगा। जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? जालियांवाला बाग चौरानवे नंबर क्वेश्चन, जालियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को हुआ था। राइट आंसर हो जाएगा। पाकिस्तान के प्रथम पर, प्रधानमंत्री कौन थे? Who was the who was the first prime minister of Pakistan? Liaquat Ali थे। राइट आंसर बी हो जाएगा। अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? Who wrote Arthashastra? Kautilya. Right answer A. Manusmriti में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है? मनुस्मृति संतानवे नंबर क्वेश्चन, मनुस्मृति में कितने प्रकार का विवाह का उल्लेख किया गया है? संतानवे नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आठ प्रकार के विवाह का उल्लेखित किया है। महाभारत के कुल कितने पर्व है, यानी कि कुल कितने चैप्टर है? How many chapters in Mahabharata? अठारह चैप्टर है, अठारह दिनों तक चला भी था। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन, महाभारत के, महाभारत में गंगापुत्र के नाम से किसे जाना जाता है? महाभारत में who is called Gangaputra in Mahabharata? तब भीष्म को गंगापुत्र के नाम से जाना जाता है। अब हमारा फाइनल क्वेश्चन है कि हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है कि धोलावीरा कहाँ स्थित है? अगर आपको मालूम है तो कमेंट बॉक्स में आप कर दीजिएगा कमेंट, नहीं तो फिलहाल हम तो इसको सॉल्व कर ही रहे हैं। हंड्रेड नंबर क्वेश्चन क्या है? धोलावीरा कहाँ स्थित है? धोलावीरा गुजरात में स्थित है। आशा है कि आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी और Model Paper का Solution आपको एक बारीकी तरीके से मिला। हम आपकी उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। मिलते हैं अब अगले वीडियो के साथ, नेक्स्ट वीडियो के साथ, और आशा है कि आपको ये बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा। मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।